नमस्कार, मेरा नाम राहुल, स्वागत है newdirection Classes 2.0 में। देखिए, hssc की तरफ से CET को लेकर एक नया नोटिस जारी हुआ है। इस वीडियो में हम जानेंगे कि वो नोटिस क्या है, इन डिटेल हम उसको डिस्कस करेंगे, लाइन टू लाइन हम उस नोटिस को पढ़ेंगे और समझेंगे कि उसका मतलब क्या है और Candidates के लिए वो कैसे बेनिफिशियल है। एक प्रकार से कहें तो किस प्रकार से उस नोटिस ने Candidates को थोड़ी सी राहत दी है। तो चलिए डिस्कस करते हैं। और अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है then please do that, channel को सब्सक्राइब कर लीजिए। इसी प्रकार से और भी रेलेवेंट इन्फॉर्मेशन हम इस चैनल पर लाते रहते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो ये है हमारे पास notice, public notice advertisement number 3 of 2023। तो इसमें सबसे पहली बात तो इन्होंने लिख रखा है कि अगर आपने अभी तक एप्लीकेशन फॉर्म को सबमिट नहीं किया है तो सबमिट कर दीजिए, क्योंकि जो लास्ट डेट है वो एक्सटेंड नहीं होने वाली। तो लास्ट डेट है वो 5 तारीख ही है मई महीने की, तो ये एक्सटेंड नहीं होने वाली। और इनका कहना यह है कि जल्दी से जल्दी सबमिट कर लीजिए, क्योंकि लास्ट में क्या होगा कि जो लास्ट मिनट जो रस है ना, आखिरी टाइम पर फिर सारे के सारे बच्चे एकदम से अप्लाई करने की कोशिश करेंगे, फिर जो वेबसाइट है वो अच्छे प्रकार से काम नहीं कर पाएगी। तो उस केस में hssc की उसमें कोई जिम्मेदारी नहीं होगी, क्योंकि टाइम आपके पास है, तो जितना जल्दी हो सके आप अपना जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो सबमिट कर दीजिए। अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है तो आप हेल्प डेस्क का जो नंबर है वो दे रखा है, यहाँ पर आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। हालांकि बहुत सारे बच्चों की कंप्लेन आई है कि सर बार बार नंबर को ट्राई कर रहे हैं लेकिन बार बार लाइन बिजी आ रही है, रिस्पॉन्स वहाँ से कोई नहीं, कुछ भी रिस्पॉन्स वहाँ से नहीं मिल रहा है। और कुछ बच्चे बोल रहे हैं कि सर बहुत बार ईमेल भी किया है, ईमेल का भी कोई रिस्पॉन्स hssc की तरफ से नहीं आ रहा है। तो ये इस पर आप ट्राई करके देख सकते हैं, लेकिन क्योंकि जो Candidates का जो नंबर वो बहुत ज़्यादा है, हो सकता है उनके पास बहुत ज़्यादा कॉल्स जा रही हों, तो उसकी वजह से क्या है समस्या हो रही हो। और इसमें क्या है कि आपको अपने जो रियल डॉक्यूमेंट्स हैं, यानी कि जो कुछ बच्चे क्या करते हैं कि अपने डॉक्यूमेंट्स के साथ थोड़ी सी छेड़छाड़ करते हैं, तो आपको अपने डॉक्यूमेंट्स के साथ छेड़छाड़ नहीं करनी है, क्योंकि अगर बाद में उन्होंने पाया कि भाई आपके जो डॉक्यूमेंट्स थे वो ठीक नहीं थे, आपने hssc को बेवकूफ़ बनाने की कोशिश की है, तो आपको अगर जॉब मिल गई, आप वहाँ पर अपॉइंट हो गए, तो आपका जो अपॉइंटमेंट है वो टर्मिनेट वो कर सकते हैं। आपके डॉक्यूमेंट्स के बेस पर बाद में भी आपको आपकी नौकरी से वो निकाल सकते हैं। तो डॉक्यूमेंट्स अपने रियल ही वहाँ पर अपलोड करने हैं। और क्या है कि जो डॉक्यूमेंट्स के लिए जो प्लेस उन्होंने दे रखा है कि भाई एक्नॉलेजमेंट है जो आपने पैराग्राफ लिखकर अपलोड करना है साइन करके, उसके लिए उन्होंने स्पेशल दे रखा है कि वो यहाँ अपलोड करना है। फिर आपका नो जॉब के लिए प्लेस दे रखा है कि वो यहाँ पर अपलोड करना है। तो कई बच्चे क्या कर रहे हैं कि हड़बड़ी में वो जो एक्नॉलेजमेंट फॉर्म है उसके जगह नो जॉब का सबमिट कर रहे हैं। तो इस प्रकार से चेंज आप मत कीजिए, जो प्लेस है सही, जहां पर आपको जो डॉक्यूमेंट अपलोड करना है आप वहीं पर अपलोड कीजिए।
तो जो मेन इंपॉर्टेंट बात है इस नोटिस की वो ये है कि अब आपको जो नो जॉब का जो परफॉर्मा है उसको तहसीलदार से वेरीफाई करवाने की ज़रूरत नहीं है। तो रिलैक्सेशन दे दी है Candidates को कि जो भी उनका फैमिली इनकम और नो गवर्नमेंट जॉब का जो परफॉर्मा है वो अथॉरिटी से साइन करवाने की ज़रूरत अब नहीं है। और ये किया क्यों गया है? क्योंकि देखिए एप्लीकेशन जो एप्लीकेंट्स हैं, जो Candidates हैं, उनका नंबर बहुत ज़्यादा है। तो जो तहसील है वहाँ पर भीड़ लगी पड़ी है, तहसीलदार से साइन बच्चों को करवाने हैं। तो ऐसा हो सकता है कि नंबर ज़्यादा होने की वजह से, क्योंकि बहुत सारे बच्चे, लगभग साढ़े तीन लाख बच्चे हैं जो ट्राई कर रहे हैं फॉर्म को सबमिट करने के लिए, तो उनको साइन करवाने हैं। तो कोई ऐसा हो सकता है कि बहुत भीड़ की वजह से कुछ बच्चे साइन ना करवा करवा पाएँ और उसकी वजह से फिर वो अपलोड भी नहीं करेंगे। तो Candidates की सहूलियत के लिए ये hssc की तरफ से थोड़ी सी राहत दी गई है कि अगर आप नहीं करवा पा रहे हैं साइन, अब तक आपने तहसीलदार के साइन नहीं करवाए हैं, तो अब आपको ज़रूरत नहीं है, आप बिना सिग्नेचर करवाएं तहसीलदार के उस डॉक्यूमेंट्स को, उस परफॉर्मा को अपलोड कर सकते हैं। आपको सेल्फ अटेस्टेड उसको करना है। तो क्या बाद में भी आपको जो तहसीलदार है उसके सिग्नेचर की जरूरत नहीं पड़ेगी? तो hssc इसमें क्या बोल रही है कि बाद में जब उसकी जरूरत पड़ेगी तो वहाँ पर आपको स्पेशल कहा जाएगा कि भाई अब अपना जो परफॉर्मा है उसको आप वेरीफाई करवा लीजिए। जिस टाइम पर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगी उस टाइम पर आपको ये अपना जो परफॉर्मा है वो वेरीफाई करवाना है। आप तहसीलदार से करवाइए, आप मजिस्ट्रेट से करवाइए। इस समय पर आपको नहीं करवाना है क्योंकि टाइम अब वेस्ट करने के लिए बचा नहीं है। आज तीन तारीख है तो पाँच तारीख को लास्ट डेट है, तो कोई बच्चा रह नहीं जाए सिर्फ इस वजह से कि तहसीलदार के सिग्नेचर उसको नहीं मिले हैं। तो अब वो जो आपका जो हेडेक है वो hssc ने ख़त्म कर दिया है। अब आपको तहसीलदार के सिग्नेचर की ज़रूरत नहीं है, वहाँ से टेस्ट करवाने की आपको ज़रूरत नहीं है। तो ये साफ साफ इन्होंने लिख रखा है कि जो रिलैक्सेशन है वो दिया क्यों गया है, ताकि सिर्फ जो एप्लीकेंट्स हैं उनको सहूलियत रहे, उनके कन्वीनियंस के लिए ये किया गया है। लेकिन जो आप डिटेल्स वहाँ पर आप फिल करेंगे वो आपकी करेक्ट होनी चाहिए। जो भी डेटा आप वहाँ पर सबमिट करेंगे आपकी इनकम के लेकर, आपके नो जॉब के क्लेम को लेकर, वो आपका रियल होना चाहिए। क्योंकि अगर वो आपने फेक अपलोड कर दिया तो बाद में आपका जो कैंडिडेचर है, आपकी सदस्यता को रद्द किया जा सकता है आपके फेक डॉक्यूमेंट्स की वजह से। तो जो आपका क्लेम है वो आपका सही होना चाहिए, फैक्ट के बेस पर आपका क्लेम होना चाहिए। आप hssc को गुमराह करने की कोशिश आप मत करें, सीधा सीधा कहने का मतलब इनका ये है। तो अगर आपका जो डेटा है वो गलत पाया जाता है तो आपका जो कैंडिडेचर है वो आपका रद्द कर दिया जाएगा, ठीक है। तो अगर आपने मान लीजिए कि अपलोड कर दिया है तो आप उसका जो क्लेम है वो विड्रॉ कर सकते हैं, नहीं तो आपकी जो सर्विस है वो क्या कर दी जाएगी, टर्मिनेट कर दी जा सकती है।
और इसमें ध्यान ये रखना है कि अगर मान लीजिए कि आपने अपने जो डॉक्यूमेंट्स है अपलोड कर दिए लेकिन उसमें डेटा आपका ठीक नहीं था, आपने hssc को गुमराह करने की कोशिश करी थी और आपका जो रिजल्ट आया है, एग्जाम का रिजल्ट आपका ऐसा आया है कि आपको उन मार्क्स की जरूरत नहीं है, तो उसके बाद भी आपकी सदस्यता को रद्द कर दिया कर दिया जा सकता है, क्योंकि आपने hssc को गुमराह करने की कोशिश करी है, आपने फेक डॉक्यूमेंट्स अपलोड करे हैं, रॉन्ग डॉक्यूमेंट्स आपने अपलोड करे हैं। तो किसी भी हालत में अपनी रॉन्ग इन्फॉर्मेशन को सबमिट नहीं करना है। कुछ बच्चे सोचते हैं कि मैं अगर रॉन्ग इन्फॉर्मेशन सबमिट करूंगा तो ठीक है कि ये जो मेरा फॉर्म है, ये जो मेरा परफॉर्मा है या जो मेरा क्लेम है वो hssc एक्सेप्ट नहीं करेगी, तो ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा कि मुझे एक्स्ट्रा मार्क्स नहीं मिलेंगे। तो एक्स्ट्रा मार्क्स तो आपको नहीं मिलेंगे, उसके अलावा अगर बिना एक्स्ट्रा मार्क्स भी आप एग्जाम पास करते हैं, आप जॉब के लिए क्या है कि योग्य हैं, तब भी आपकी जो सदस्यता है वो रद्द कर दी जा सकती है, आपको सर्विस से टर्मिनेट कर दिया जा सकता है। तो ये जरूरी है। तो candidate must not produce no job certificate attested by executive magistrate और tehsildar at the time of scrutiny of the documents. तो अब आपको वेरीफाई कब करवाना है, आपको सर्टिफिकेट को अटेस्टेड कब करवाना है, जिस टाइम पर डॉक्यूमेंट्स की क्या होगी, स्क्रूटनी होगी, उस टाइम पर आपको डॉक्यूमेंट्स को अपना अटेस्टेड करवाना है। और नेक्स्ट है एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट को लेकर कि जो कैटेगरी नंबर 41 है, जहां पर आपको एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट अपना ज़रूरी है अपलोड करना, तो उसके लिए आपको जो सर्टिफिकेट है वो आपका कौन सा हो, आपके एक्सपीरियंस का सर्टिफिकेट कौन सा हो, वो हो सिर्फ ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरर का सर्टिफिकेट हो, उसी को कंसीडर किया जाएगा, अदरवाइज उसको कंसीडर नहीं किया जाएगा। तो OEM ही कंसीडर किया जाएगा। और जो नेक्स्ट है कि जो एप्लीकेशन का जो एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट का सॉरी जो परफॉर्मा है वो सेम है प्राइवेट के लिए भी और स्टेट गवर्नमेंट के लिए भी या सेंट्रल गवर्नमेंट जो एम्प्लॉय हैं उन सब के लिए एक्सपीरियंस का जो परफॉर्मा है वो सेम है और जो दे रखा है नेक्स्ट फोर में। और जो एप्लीकेंट्स haryana गवर्नमेंट में एम्प्लॉय हैं तो वो अपना जो जिस डिपार्टमेंट में वो जॉब कर रहे हैं उस डिपार्टमेंट से वो अपना जो सर्टिफिकेट है, एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट वहाँ से रिसीव करके वो सबमिट कर सकते हैं। और जो एप्लीकेंट्स क्या हैं, प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन में हैं, किसी दूसरे स्टेट गवर्नमेंट में जॉब कर रहे हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट में है, तो उनके लिए क्या है, they are required to give certificates in separate proforma. तो उनको जो सर्टिफिकेट्स हैं वो सेपरेट परफॉर्मेंस में अपलोड करना है, वहाँ पर अपनी डिटेल्स उसको उनको शेयर करनी है। तो ये जो सारा सारा जो नोटिस था इसमें सबसे इंपॉर्टेंट तो यही है कि अब आपको तहसीलदार से अटेस्टेड करवाने की जरूरत नहीं है और आपके जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो रियल हों, आप गुमराह करने की कोशिश ना करें, नहीं तो बाद में आपको इसके बहुत कड़े नुकसान झेलने पड़ सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। टिल then हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और सीखते रहिए। जय हिंद।